अगर आपके दिमाग में creatine को लेकर काफ़ी सारा कन्फ्यूजन और आप चाहते हैं कि आप अपने सारे डाउट्स को क्लियर करें, तो इस वीडियो को देखने के बाद में ना सिर्फ आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे बल्कि creatine से रिलेटेड आपको सारे बेनिफिट्स भी पता पड़ेंगे। So stay tuned.
'Cause you're here with me now. It doesn't really matter.
What's up guys, this is Ashish Thakur from Mission Natural Fitness. कैसे हो आप सभी? सो, आज का टॉपिक आप सुन ही चुके हो। सो गाइस, अगर आप चाहते हैं कि मैं और वीडियो बनाऊं और हेल्थ एंड न्यूट्रिशन और पर्सनल डेवलपमेंट में काफ़ी सारे वीडियो क्रिएट करूं, तो please make sure to subscribe the channel and press the bell icon, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आप तक वो वीडियो पहले पहुँचे। और अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया, so please make sure to follow me on my Instagram account Ashish Thakur fitness. So guys, हम बात करते हैं अब creatine के बारे में। ऑलमोस्ट मैं डब्बा इसको अनबॉक्स कर चुका हूँ। मैंने MuscleBlaze का monohydrate creatine मंगवाया है आज, और ये आज ही आया है। monohydrate supplement है ये। मैंने PAYTM MALL से इसको मंगाया है और PAYTM MALL से इसको मैंने दो सौ रुपये में परचेज़ किया। सौ ग्राम का ये monohydrate supplement है। तो अगर मैं साइंस की लैंग्वेज में बात करूँ तो एक creatine एक ऐसा supplement है जो काफ़ी सिक्योर और सेफ्टी और इंथेसाइज supplement है। इनफैक्ट पूरी फिटनेस कम्युनिटी ये मानती है अगर आपका गोल है फिटनेस में muscle building का, तो creatine is the most important supplement for muscle building. So guys, creatine work कैसे करता है उसके बारे में बात करते हैं। creatine वर्क इस creatine हमारे बॉडी में खुद से यानी कि खुद से सिंथेसाइज करता है कि खुद से सिंथेसाइज करता है कि how much creatine you our body is need, हमारी बॉडी की नीड कितनी है creatine को लेने की। That means creatine इस तरह से सिंथेसाइज करता है, अगर हमारी जेब में सौ रुपये है तो अगर हम उसे खर्च करते हैं चालीस रुपये पचास रुपये, हमें उसको खर्च करके किसी आइटम को परचेज़ कर सकते हैं। उसी तरह हमारी बॉडी में atp नाम का एक मॉलिक्यूल होता है, यानी कि एक हार्मोन या मॉलिक्यूल कुछ भी कह सकते हैं आप, जो कि जिसे हम खर्च करके अपने एनर्जी को बूस्टअप करते हैं, यानी कि प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि adenosine triphosphate. So guys, adenosine triphosphate किस तरह से वर्क करता है? गाइज, adenosine ट्राइफॉस्फेट में तीन तरह के फॉस्फेट एडेड होते हैं, यानी कि one phosphate one phosphate two phosphate three. Guys, इन तीनों को मिलकर के हमारे एनर्जी बूस्ट लेवल को इंक्रीज़ होती है, जिससे कि हम हैवी लिफ्ट कर सके और हैवी बार अप कर सके। तो गाइज, इसमें से अगर एक पी भी रिमूव होता है फॉस्फेट वन, तो हमारी बॉडी काफ़ी बूस्ट करती है एनर्जी को और उसमें एनर्जी काफ़ी इंक्रीज़ होती है। उसी तरह से जब जब वो फॉस्फेट वन जाता है गाइज, उस तो अब हमारे लेवल को वापस इंक्रीज़ करने के लिए, यानी कि फॉस्फेट वन को वापस ऐड ऑन करने के लिए creatine वहाँ पर बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये मैंने कोशिश करी है आपको काफ़ी इजी लैंग्वेज में समझाने के लिए। जब creatine का फर्स्ट फॉस्फेट जाता है तो टू फॉस्फेट बच जाते हैं, जिसे हम कहते हैं atp, यानी कि adenosine फॉस्फेट। Adenosine फॉस्फेट बनके creatinine का आविष्कार करता है, यानी कि creatinine को हमारी बॉडी में प्रोड्यूस करता है, जिससे कि हमें एनर्जी बूस्ट होती है।
अब जब creatinine का जब creatinine प्रोड्यूस होता है हमारी बॉडी में, तब हमें वापस creatine की ज़रूरत पड़ती है, और वो तब ज़रूरत पड़ती है जब हमें हमारी एनर्जी लेवल को जब डिक्रीज़ होती है, तब हमें creatine का लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है, ताकि हम हैवी लिफ्ट कर सकें, हैवी बार अप कर सकते हैं और हमारी muscle को आ, muscle को सोर muscle सोरनेस को सके, यानी कि डिक्लाइन कर सके। तो गाइस creatine इस तरह से वर्क करता है। सो गाइस I hope मैंने creatine के बारे में आपको समझाया अच्छे से हो। और creatine दो तरह के फॉर्म में आते हैं, creatine micronized and creatine monohydrate. Guys जो मैं creatine यूज़ कर रहा हूँ वो है monohydrate नाम का creatine है। अगर आप micronized यूज़ कर सकते हैं तो आप micronized यूज़ करें, ज़्यादा नहीं आपको सौ से डेढ़ सौ रुपये तक का फ़र्क पड़ेगा। और monohydrate और micronized में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। मोनो micronized को बारीक और ज़्यादा बारीक पार्टिकल में कन्वर्ट करके monohydrate को आ, लिया गया है। तो गाइज़ इसमें ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, creatine monohydrate micronized में दोनों बेस्ट दोनों बेस्ट होते हैं अपने अपने तरीके से, आप दोनों को ले सकते हैं। उसके अलावा गाइज़ अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। I hope मैंने आपको इसके बारे में अच्छी इन्फॉर्मेशन दी हो। मैंने इन शॉर्ट ये वीडियो कवर किया है, और इसके बारे में अगर आप चाहते हैं कि मैं पूरा डिटेल review दूँ सिर्फ creatine और creatinine के बारे में, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप PAYTM MALL से इसको परचेज़ कर सकते हैं। उसके अलावा गाइज़ creatine की डोजेस कितनी लेनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप मैं अपने अगर मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊँ तो मैं इसको पोस्ट workout में लेता हूँ, क्योंकि इसका एब्जॉर्प्शन power जो होता है वो पोस्ट workout में ज़्यादा जल्दी इफेक्ट कर जाता है। कुछ लोग इसे फर्स्ट टाइम जब यूज़ लेते हैं बिगिनर्स, तो वो उसका डोजेस ज़्यादा लेते हैं यूट्यूब पर देख करके। सो आप प्लीज़ ऐसा मत कीजिए, क्योंकि ये इफेक्टिव लेवल हमारे creatinine का, अगर आप you know इसके भी साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। किसी की सबकी बॉडी अलग अलग तरह की होती है। You know guys, मैं साइड इफ़ेक्ट की इस तौर पे बात नहीं कर रहा हूँ कि ये एक जेन्युइन प्रोडक्ट नहीं, ये जेन्युइन प्रोडक्ट है, बट हमारी बॉडी अलग अलग तरह की होती है। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि क्या पता किसी को कोई you know skin से रिलेटेड कोई एलर्जी हो जाए। अब अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे टैबलेट से स्किन एलर्जी हो जाती है, सो that's the why मैं टैबलेट नहीं लेता हूँ। अगर मुझे खांसी जुकाम हो जाता है तो मैं टैबलेट नहीं लेता, मैं इसका देसी इलाज करता हूँ। सो गाइज इसलिए मैं बोल रहा हूँ, बाकी इसका ऐसे कोई साइड इफेक्ट नहीं है। वेजिटेरियन है, प्योर फॉर्म ऑफ वेजिटेरियन, और इफेक्टिव है और जेन्युइन प्रोडक्ट है। एनर्जी प्रोडक्ट एनर्जी प्रोड्यूस करता है काफ़ी हमारी बॉडी के अंदर, और हमारी बॉडी को काफ़ी हैवी लिफ्ट करने के अंदर हमारी हेल्प करता है। सो गाइज ये creatine के ऊपर है छोटा सा मेरा MuscleBlaze पर review. और इसके अलावा creatine आप प्री workout में भी लेना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं है। आप इसका इसका डोजेज होना चाहिए आपका, इसका स्कूप साइज़ आता है गाइज तो ये पाँच ग्राम का, और आप ले सकते हैं इसके दो से तीन ग्राम का आप इसको डेली प्री या पोस्ट workout में आप ले सकते हैं। अगर आप दोनों टाइम लेते हैं तो भी आप ले सकते हैं। मेक श्योर आप एक बात का पूरी अच्छी तरह से ध्यान रखिए, अगर आप creatine ले रहे हैं तो सो गाइज अगर आपका पानी का जो लेवल है, पानी पीने का जो लेवल है वो पर डे तीन से चार लीटर का नहीं है, तो please don't buy this product for muscle building और muscle आप इस अपने अमाउंट को वेस्ट ना करिए और इस प्रोडक्ट को मत लीजिए। अगर आप तीन से चार लीटर पानी पी सकते हैं डेली बेसिस पे तो ही इस प्रोडक्ट को लीजिएगा तभी, क्योंकि हमारी बॉडी किडनी जो होता है वो हमारी को हमारे ब्लड को फ़िल्टर करता है। तो creatine जब जाता है हमारी बॉडी में तो इसको काफ़ी टाइम लगता है, यानी कि किडनी को फ़िल्टर करने में ब्लड को काफ़ी टाइम लग जाता है, क्योंकि हम ऐसे हैवी supplement लेते हैं तो हमें you know guys kidney काफ़ी जल्दी वर्क करती है, पंप होती है जल्दी जल्दी से, तो उसमें हमारा पानी का जो कंजप्शन होगा वो उसका फ़िल्टर लेवल को अच्छी तरह से रिलीज़ करेगा और ब्लड फ्लो को अच्छी तरह से सर्कुलेट करेगा। तो गाइज़ प्लीज़ इस प्रोडक्ट को अगर आप लें तभी जब आपका water consumption level per day तीन से चार लीटर का हो। सो गाइज़ ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आपके लिए और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और लीजिए इस monohydrate supplement को, काफ़ी बेस्ट प्रोडक्ट है फॉर muscle बिल्डिंग के लिए। और प्लीज़ इस पॉइंट का बिल्कुल ध्यान रखिएगा, पानी आपका तीन से चार लीटर का आपका रहना चाहिए। So that's it guys, I hope आपको वीडियो पसंद आएगा और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना और कमेंट कर देना जैसा भी आपका क्वेश्चन हो। तो that's it guys, this is Ashish Thakur from Mission Natural Fitness, sign out.